हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी बेहतर होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे यहाँ पे पांच इंपॉर्टेंट अंतर देखेंगे। देखिए यहाँ पे महत्वपूर्ण अंतर जो है पांच देखेंगे, जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला अंतर जो है वो है समयुग्मजी व विषमयुग्मजी के मध्य अंतर। देखिए तीन नंबर के क्वेश्चन के लिए ये क्वेश्चन जो है काफी इंपॉर्टेंट है। समयुग्मजी व विषमयुग्मजी के मध्य अंतर देखेंगे। तो देखिए समयुग्मजी की यदि हम बात करें तो देखिए इसमें एक कारक अर्थात जीन के दोनों युग्म विकल्पी जो होते हैं या हम एलील कह सकते हैं, ये समान होते हैं। देखिए कोई भी पर्टिकुलर कारक या जीन के दोनों जो युग्म विकल्पी हैं, यानी मान लीजिए कोई एक लक्षण है उसके लिए जो दो जीन हैं वो दोनों जीन जो हैं एक समान होंगे, यानी जो दोनों जीन एलील या युग्मक या कारक हैं वो सभी क्या होंगे, एक समान होंगे। यदि कैपिटल टी है तो कैपिटल टी ही रहेगा, कैपिटल टी कैपिटल टी या स्मॉल टी स्मॉल टी रहेगा, यानी युग्मक या जो कारक या एलील जो होते हैं ये क्या होते हैं, समान होते हैं। वहीं विषम युग्मजी जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि जो युग्मक या कारक या एलील होंगे वो आपस में क्या होंगे, असमान होंगे, यानी अलग अलग जो है होते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग वाला क्या है, कैपिटल टी है, लेकिन इसके बाद क्या है, स्मॉल टी। तो जो दो युग्मक हैं या दो युग्मक की विकल्पी एलील या कारक या जीन्स हैं, तो इन दोनों जीन्स में से एक क्या है कैपिटल टी और एक क्या है स्मॉल टी, यानी युग्मक या कारक या एलील क्या होते हैं, ये आपस में असमान या अलग अलग होते हैं। दूसरा डिफरेंस क्या है इनमें कि जनन के समय एक ही प्रकार के युग्मक बनते हैं, और समयुग्मजी में क्या होता है कि जनन के समय केवल एक ही प्रकार के युग्मक जो हैं या गैमीट बनते हैं। वहीं यदि हम बात करें विषम युग्मजी की, तो देखिए इसमें अलग अलग प्रकार के युग्मक बनते हैं। इनमें जनन के समय प्रायः अलग अलग प्रकार के युग्मक बनते हैं। अगला डिफरेंस है कि इन समयुग्मजी पौधों में जब स्वपरागण या अंतःप्रजनन होता है तब संतति जो है जनकों के समलक्षणी या समजीनी प्रकार की होती है। देखिए जब समयुग्मजी जीनों में क्या होता है, आपस में स्वपरागण या सेल्फ पॉलिनेशन होता है, तो इनमें क्या होता है, जो जनकों की संतति होती है वो समजीनी होती है या समान प्रकार के जीन जो है उत्पन्न करते हैं। वहीं विषम युग्मक में क्या होता है, विषम युग्मजी में कि इनमें स्वपरागण होने पर संतति में क्या होता है, प्रभावी व अप्रभावी दोनों विपर्यायी लक्षण जो है संततियों में व्यक्त होते हैं, यानी प्रभावी लक्षण भी और अप्रभावी लक्षण भी साथ में व्यक्त होते हैं। तो पहला अंतर आपको याद रखना है समयुग्मजी व विषम युग्मजी में, ये अंतर जो है आपके पेपर में पूछा जा सकता है। दूसरा मोस्ट इंपोर्टेंट डिफरेंस है किसके किसके मध्य, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के मध्य, यानी फूड चैन और फूड वेब के मध्य आपको डिफरेंस बताना है। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। तो देखिए एक साइड तो है हमारा खाद्य श्रृंखला और दूसरी साइड क्या है, खाद्य जाल। तो देखिए पहला डिफरेंस क्या है कि खाद्य श्रृंखला की यदि हम बात करें या फूड चैन की, तो किसी भी परितंत्र में खाद्य पदार्थों के स्थानांतरण पथ का जो प्रवाह होता है वही क्या कहलाता है, खाद्य श्रृंखला कहलाता है। यानी परितंत्र में या पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य पदार्थों के स्थानांतरण पथ को ही हम क्या कहते हैं, खाद्य श्रृंखला कहते हैं। और वहीं खाद्य जाल की यदि हम बात करें तो किसी भी परितंत्र में खाद्य श्रृंखला के संयुक्त पथों को ही हम खाद्य जाल कहते हैं। यानी कई सारी खाद्य श्रृंखलाओं के परस्पर जुड़ने के कारण ही खाद्य जाल का निर्माण होता है। दूसरा डिफरेंस क्या है इनमें कि इसमें ऊर्जा का प्रवाह पथ जो है सरल रेखा में होता है। यानी खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा के प्रवाह का पथ होता है वो एक सरल रेखा में होता है। वहीं खाद्य जाल में क्या होता है कि ऊर्जा का प्रवाह जो होता है इसका पथ अनियमित होता है, यानी कोई भी नियमित पथ या इसका रास्ता नहीं होता है। अगला डिफरेंस क्या है कि प्रवाह पथ जो होता है वो सदैव एक ही दिशा में होता है, एक दिशी होता है। खाद्य श्रृंखला में जो प्रवाह पथ होता है वो का, वो किस दिशा में होता है, एक ही दिशा में होता है। वहीं जो खाद्य जाल होती है इसमें जो प्रवाह पथ होते हैं वो कई दिशाओं में होते हैं। तो ये आपको डिफरेंस याद रखना है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में। दोनों अंतर पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हैं। अगला डिफरेंस है खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। तो देखिए खाद्य यदि हम बात करें मैनर की और जैव उर्वरक या बायो फर्टिलाइजर की, तो देखिए एक साइड तो हमारा है खाद्य और दूसरी साइड क्या है, जैव उर्वरक। ये अंतर भी पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है और जितने के जितने अंतर ये आपके तीन से चार नंबर के लिए काफी हेल्पफुल है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो सभी के सभी अंतरों को आपको पेपर से पहले पढ़ के जाना है। तो खाद्य, खाद्य और जैव उर्वरक में अंतर की यदि बात करें तो सबसे पहले हम खाद्य की बात करते हैं। तो देखिए इसमें कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है। खाद्य की यही तो विशेषता होती है कि इसमें कार्बनिक पदार्थों यानी कि ऑर्गेनिक मटेरियल्स की संख्या जो है, मात्रा जो है, ये क्या होती है, अधिक होती है। वहीं जैव उर्वरक या बायो फर्टिलाइजर में क्या होता है कि उर्वरक जो होते हैं वो नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रदान करते हैं। यानी मुख्य रूप से जो जैव उर्वरक होते हैं इनसे इनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस व पोटेशियम की मात्रा होती है। वहीं जो खाद था इसमें कार्बनिक कंपाउंडों की मात्रा जो है, कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती थी, लेकिन जैव उर्वरक में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जैव उर्वरक में नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम की मात्रा होती है। दूसरा डिफरेंस है कि खाद्य को जंतुओं के अपशिष्ट तथा पौधों के मृत भागों के अपघटन से तैयार किया जाता है। खाद को यदि हम बात करें तो जंतुओं का जो भी अपशिष्ट होता है, इसके अलावा पौधे के जो मृत भाग होते हैं उनके अपघटन से तैयार किया जाता है। वहीं जो जैव उर्वरक होते हैं इसे व्यावसायिक रूप से रासायनिक पदार्थों से बनाया जाता है। जो बायो फर्टिलाइजर होते हैं इनको केमिकल मटेरियल्स को आपस में मिला करके, केमिकल पदार्थों को आपस में मिला करके बनाया जाता है। तीसरा डिफरेंस है इनमें कि ये मृदा की उर्वरता को प्रभावित नहीं करते, अपितु उसकी वृद्धि करते हैं। जो खाद्य होते हैं ये किसी भी प्रकार से मृदा की उर्वरता को नहीं घटाते हैं, बल्कि ये मृदा की उर्वरता में वृद्धि करते हैं।
वहीं जैव उर्वरक की यदि हम बात करें तो इसके लगातार यूज से क्या होता है कि मृदा की उर्वरता में भी कमी आने लगती है, इसलिए जैव उर्वरक को ज्यादा मात्रा में इसका यूज नहीं करना चाहिए, मतलब एक लिमिट में ही जैव उर्वरक का यूज करना चाहिए। और यदि लगातार इसका यूज करेंगे तो इससे मृदा की उर्वरता में भी क्या होने लगती है, कमी होने लगती है। तो यहाँ पे तीसरा अंतर क्या था, खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। इस अंतर को भी आपको अच्छे से तैयार करना है। अगला अंतर है आपका समजात अंग व समवृत्ति अंग में अंतर। किसमें किसमें अंतर, समजात व समवृत्ति अंगों में अंतर। तो एक साइड तो हमारा क्या है, समजात अंग, और दूसरी साइड क्या है, समवृत्ति अंग। आपसे समजात व समवृत्ति अंग दो या तीन नंबर के क्वेश्चन में नॉर्मल भी पूछा जा सकता है कि समजात या समवृत्ति अंगों को उदाहरण सहित समझाइए, या कि समजात व समवृत्ति अंगों में अंतर भी पूछा जाता है कभी-कभी। तो देखिए समजात अंगों की यदि बात करें हम तो क्या होते हैं, जीवों के वे अंग जो रचना तथा उत्पत्ति में समानता प्रदर्शित करते हैं समजात अंग कहलाते हैं। वहीं समवृत्ति अंग की यदि हम बात करें तो देखिए जीवों के ऐसे अंग जो रचना व उत्पत्ति में भिन्नता प्रदर्शित करते हैं लेकिन कार्यों में समानता दर्शाते हैं। इनके कार्य जो होते हैं क्या होते हैं, समान होते हैं, भले ही इनकी उत्पत्ति व रचना जो है भिन्न हो। तो देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है कि समजात अंग क्या होते हैं कि जीवों के ये ऐसे अंग होते हैं जिनमें उत्पत्ति तथा रचना में ये क्या होते हैं, समान होते हैं, और कार्यों में क्या होते हैं, ये भिन्नता दर्शाते हैं। वहीं समवृत्ति अंग में जस्ट इसका अपोजिट हो जाता है, यानी रचना व उत्पत्ति में ये भिन्नता दर्शाएँगे और कार्यों में समानता दर्शाते हैं। ऐसे अंगों को हम समवृत्ति अंग कहते हैं। दूसरा डिफरेंस है कि ये संरचनाएँ जो होती है इस बात को प्रमाणित करती हैं कि इनको धारित करने वाले जीव विकास की दृष्टि से जुड़े हुए हैं। समजात अंगों में क्या होता है कि जो संरचनाएँ होती है, क्योंकि उत्पत्ति व संरचना क्या होती है, इनकी समान होती है, तो उत्पत्ति व रचना समान होती है, तो ये रचनाएँ इस बात को प्रमाणित करती हैं कि इनको जो धारित करने वाले जीव होते हैं वो पर्टिकुलर किसी भी जैव विकास से या इवोल्यूशन की दृष्टि से जुड़े हुए होते हैं। और समवृत्ति अंगों में क्या होता है कि ये इस बात को प्रमाणित करती हैं कि इनको धारित करने वाले जो जीव होते हैं वो विकास की दृष्टि से अलग-अलग होते हैं, क्योंकि इनके उत्पत्ति व रचना क्या होती है ये भी भिन्नता होती है, जिस कारण से ये जैव विकास की दृष्टि से अलग-अलग भी होते हैं। अगला डिफरेंस है कि ये अंग बाहर से देखने में अलग-अलग प्रकार के दिखाई देते हैं। समजात अंगों को यदि आप बाहर से देखेंगे तो ये अलग-अलग प्रकार से दिखाई देते हैं, और समवृत्ति अंगों में यदि हम बात करें तो ये बाहर से समानता प्रदर्शित करते हैं। बाहर से कोई भी समवृत्ति अंग जो है ये समानता प्रदर्शित करते हैं, मतलब देखने में समान प्रतीत होते हैं। अगला डिफरेंस है कि ये आंतरिक संरचना में समानता दर्शाते हैं, जस्ट उल्टा यहाँ पे हो जाएगा।
जो समजात अंग होते हैं ये बाहर से देखने पर तो अलग अलग दिखाई देते हैं, लेकिन आंतरिक संरचना में समानता दर्शाते हैं। वहीं जो समवृत्ति अंग होते हैं ये आंतरिक संरचना में पूर्णतः भिन्न होते हैं एक दूसरे से। इसके एग्जाम्पल देख लीजिए तो समजात अंगों के कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे मेढक के अग्रपाद, चमगादड़ के पंख तथा घोड़े के अग्रपाद, ये सभी के सभी समजात अंगों के एग्जाम्पल हैं। वहीं समवृत्ति अंग के एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो तितली, तितली का पंख, चमगादड़ का पंख तथा हाथी के तथा पक्षी के हाथ, ये आपको याद रखने हैं। ये जितने के जितने एग्जाम्पल हैं सबको आपको याद रखना है, क्योंकि पेपर में आपसे अलग से भी पूछा जा सकता है समजात व समवृत्ति अंगों को। आखिरी और लास्ट हमारा डिफरेंस है, आखिरी डिफरेंस है डीएनए एवं आरएनए के मध्य अंतर। ये अंतर भी पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा भी जा चुका है। तो डीएनए और आरएनए में अंतर तो आपको वैसे भी याद रखना है। डीएनए की यदि हम बात करते हैं, जिसको कि डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड कहते हैं, और आरएनए जो होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। डीएनए की यदि हम बात करें तो देखिए इसमें डीऑक्सीराइबोज प्रकार की शर्करा पाई जाती है। डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है तो आपको बताना है डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है। वहीं आरएनए की यदि हम बात करें तो आरएनए में राइबोज प्रकार की शर्करा जो है पाई जाती है। अब देखिए डीएनए में यदि हम बात करें तो डीएनए में क्या होता है कि जो पाए जाने वाले नाइट्रोज नाइट्रोजन युक्त क्षारक या नाइट्रोजनी क्षारक जो होते हैं वो एडेनिन, ग्वानिन जो कि प्यूरिन होते हैं, और इसके अलावा साइटोसिन और थायमीन ये पिरिमिडीन है। यानी कुल मिलाकर के चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक जो है एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन जो है डीएनए के अंदर पाए जाते हैं। आरएनए में देखिए कौन कौन से नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यहां पे थायमीन की जगह क्या आ जाता है, यूरेसिल आ जाता है। आपको याद रखना है कि जो डीएनए में थायमीन होता है उसके स्थान पर आरएनए में यूरेसिल आ जाता है। बस इतना ही डिफरेंस होता है नाइट्रोजनी क्षारकों में, बाकी कुछ डिफरेंस नहीं होता। अब देखिए इसके बाद अगला क्या है कि यह केंद्रक तथा कुछ कोशिकाओं में ही पाया जाता है। जो डीएनए होता है यह केंद्रक में मुख्य रूप से पाया जाता है और इसके अलावा कुछ कोशिकाओं में भी पाया जाता है। वहीं जो आरएनए होता है यह मुख्य रूप से साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य में पाया जाता है तथा अल्प मात्रा में यह केंद्रक में भी पाया जाता है। अगला डिफरेंस है कि डीएनए अणु में क्या होता है कि जो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स होती है इसकी दो प्रकार की श्रृंखलाएं जो है परस्पर एक दूसरे पर कुंडलित होती हैं और इसमें न्यूक्लियोटाइड जो हैं जोड़े के क्रम में होते हैं। डीएनए में क्या होता है कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स की दो श्रृंखलाएं होती है जो परस्पर एक दूसरे पर कुंडलित होती हैं और इसमें न्यूक्लियोटाइड्स जो हैं जोड़े के क्रम में पाए जाते हैं। वहीं आरएनए की यदि हम बात करें तो आरएनए अणु में क्या होता है कि राइबोन्यूक्लियोटाइड्स की एक ही श्रृंखला होती है। आपको याद रखना है डीएनए में जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनकी श्रृंखला दो होती है जो कि कुंडलित होते हैं एक दूसरे से, और आरएनए में यदि हम बात करें तो इसमें राइबोन्यूक्लियोटाइड्स की संख्या जो होती है या श्रृंखला जो होती है वो केवल और केवल एक ही होती है। तो यहाँ पे पांच इंपॉर्टेंट डिफरेंस हैं, यानी कि अंतर हैं, जिनको कि आपको पेपर के पहले तैयार करके जाना है। और यदि आप इन अंतरों को पढ़ के जाते हैं, कोई ना कोई अंतर हो सकता है आपके पेपर में जरूर पूछा जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।